हेलो गाइस, आज हम बनाएंगे paneer Satay. ये देख सकते हो बिल्कुल व्यू पॉइंट में जाएंगे चंपावत के टिप्पन टॉप में दोस्तों। आज वहाँ बनाएंगे हम paneer Satay, तो आप भी इंजॉय कर सकते हो Raj bora khazana में। पूरा ब्लॉग पूरा recipe देखने के लिए Raj bora के चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर दबाएं दोस्तों। तो चलिए ले चलते हैं, आपको दिखा देते पहले तो शॉर्ट में दिखाएंगे और फिर पूरा वीडियो दिखाएंगे। ये देख सकते हो सौते paneer में हमने क्या क्या डाला और क्या क्या मसाले यूज किए, पूरा ऑथेंटिक और पूरा आपको बताएंगे व्यू जहाँ से हम गए हैं। चंपावत से स्टार्ट करेंगे, देख सकते हो छतार से, तो आपको पूरा व्यू पॉइंट दिखाएंगे और साथ में आपको ले चलते। तो चलिए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं अपने Raj bora khazana से। ये देखिए सबसे पहले तो ये देखिए आपको निकलते हैं पुनेठा पेट्रोल पंप से, हम सीधे निकलेंगे तो आपको दिखा देते हैं पूरा व्यू बाय व्यू पूरा ब्लॉग दिखाएंगे। और जहाँ से हम जाएंगे दोस्तों ये देख सकते हो ये हम निकल चुके हैं, देख लो बिल्कुल शानदार और व्यू के साथ आपको ले चलेंगे। ये देख सकते हो पुनेठा पेट्रोल पंप हम पहुंच चुके हैं दोस्तों। जैसे क्रॉस करेंगे देख सकते हो सामने मल्लिकार्जुन स्कूल भी दिख रहा है, आपको दिखा देते बढ़िया सा व्यू और साथ में यहाँ का शानदार नज़ारा। ये देख सकते हो ये बजाज का शोरूम है दोस्तों, आप यहाँ पे गाड़ियाँ ठीक कर सकते हो। और सामने लघु उद्योग है, ये देख सकते हो श्री राम लघु उद्योग, यहाँ आपको सारा सामान मिलेगा। और ये रेस्टोरेंट बन रहा है और बगल में देख सकते हो कैफ़े बन रहा है, इसमें पहाड़ी food फेस्टिवल लगेगा और पहाड़ी उद्योग केंद्र है दोस्तों। ये देख सकते हो सामने ही एशियन स्कूल है, यहाँ पंद्रह अगस्त की तैयारियाँ चल रही है, आप भी बच्चों को पढ़ा सकते हैं यहाँ पे। और ये देखिए हंस फाउंडेशन की गाड़ी आ गई दोस्तों, देख सकते हो बस सेवा घर घर सेवा चालू है। और ये देखिए आपको नज़ारा दिखाते पूरा ब्लॉग पूरा व्यू के माध्यम से हम आपको समझा रहे हैं Raj bora देख सकते हो। और हम जाने व्यू पॉइंट में तो वहाँ से आपको नज़ारा दिखाएंगे, यहाँ से पूरा मादली का नज़ारा दिखाएंगे। ये देख सकते हो सामने ये देखिए नज़ारा आपको दिखा रहे हैं छतार का दोस्तों। और यहाँ पे जेसीबी का कार्य होता है और सामने स्टील उद्योग है तो यहाँ पे एल्युमिनियम का कार्य होता है। और ये देख सकते हो एल्युमिनियम का। अब आ चुके हैं हम यामा शोरूम में दोस्तों, यहाँ से आप बुलेट ले सकते हो। और सामने ही मेडिकल शॉप और रेस्टोरेंट है और साथ में ही होटल के भी नज़ारे दिखाएंगे आपको, देख सकते हो पूरा छतार में हम आ चुके हैं दोस्तों। ये देखिए साथ में यहाँ पे बड़े-बड़े मकान बन रहे देख सकते हो, ये रहे हैं। यहाँ से कलेक्ट्रेट के लिए आप जा सकते हो श्रीखंड के लिए। और ये देखिए सामने <clears throat> आप होटल भी बुक करा सकते हो। ये देखिए आपको सीधे ले चलेंगे, सीधे खड़ी बाज़ार से हम शॉर्टकट मारेंगे तो सीधे ऊपर की तरफ निकलेंगे। ये देखिए अब नज़ारा आ चुका है सामने, ये देखिए गली से निकल जाएंगे हम ऊपर की तरफ। यहाँ पे आपको खाने के उचित सुविधा मिलेगी, मोमो, फास्ट food और रहने की। और ये देखिए पूरा चढ़ाई है तो दोस्तों यहाँ से हम बाइक को स्लो में चलाएंगे। और यहाँ पे वीर शिवा स्कूल भी है दोस्तों, यहाँ पे आप अपने बच्चों को भेज सकते हैं पढ़ाने के लिए। ये देखिए और साथ में यहाँ की हरियाली सुंदरता का भी आपको नज़ारा, मनमोहन दृश्य दिखाया जाएगा। चंपावत शहर का पूरा सैर कराएंगे। उसके बाद आपको आज सौते paneer का पूरा recipe, पूरा ब्लॉग और इन्जॉय करेंगे दोस्तों। दिन भर जो हमने आज का ब्लॉग बनाया, सौते paneer बनाएंगे और आपको दिखाएंगे किस तरह हमने जंगल पार्टी की व्यू पॉइंट में जाके और देख सकते हो दोस्तों paneer बनाया। तो सौते paneer की recipe शेयर कर रहा हूँ, तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करेगा। और ये देख सकते हो बिल्कुल चढ़ाई है, तो हम गाड़ी को थोड़ा धीरे धीरे करके ले जाएंगे। बिल्कुल एकदम बहुत चढ़ाई है दोस्तों, ये देख लीजिए। और हम पहुंचने वाले चंपावत शहर में एंट्री करेंगे तो वहाँ से paneer लेंगे, उसके बाद अपना ब्लॉग तैयार करेंगे। ये देख सकते हो यहाँ की हरियाली खूबसूरती एक अलग ही सुंदरता का मिसाल देता है चंपावत शहर। देख सकते हो हरियाली के बीच में बसा हुआ शहर। ये देखिए बिल्ली ने रास्ता काट दिया दोस्तों, देख सकते हो बिल्ली भी सवेरे सवेरे। और ये देखिए दुकान वाले भी अपना परिचय देते हुए, ये देखिए बिच्छू घास चारों तरफ हो रखी है, देख सकते हो। इससे बच के चलना पड़ रहा, नहीं तो घास में <clears throat> झंझनाहट लगती है जहाँ टच हो गया तो। ये देख सकते हो सुंदर पेड़, सुंदर हरियाली, यहाँ का वातावरण आपको दिखा देते हैं। कंक्रीट वाली सड़क है। और ये देखिए यहाँ का जो नज़ारा है, सुंदरता है दोस्तों, आपको पूरा दिखाया जाएगा वीडियो के माध्यम से। और आज का जो ब्लॉग है सौते paneer बनाएंगे, तो हम अपने मंजिल की ओर निकल चुके हैं और आपको भी दिखाएंगे पूरा व्यू, पूरा ब्लॉग देख सकते हो। आज का paneer की recipe है, तो आप भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिएगा। और आपने बेल आइकन नहीं दबाया तो बेल आइकन ज़रूर दबाए दोस्तों, ताकि जो हमारा अगला recipe है, अगला ब्लॉग है, आप तक पहुंच जाएगा। देखिए बिल्कुल <clears throat> निकल चुके हैं हम, चंपावत पहुंचने वाले हैं। तो वहां से आ, ये देखिए हरे हरे पेड़ दिखा देते हैं आपको, जो यहाँ की हरियाली है, सुंदरता। ये मक्के के पेड़ हैं दोस्तों, मक्के आने वाले हैं अब, और ककड़ी के पौधे। और ये देख सकते हो यहाँ पे मोर पंखी का पेड़ आपको दिखाएंगे, बहुत ही हरा भरा पेड़ ये देख सकते हो। और साथ में अब हम निकल चुके हैं मार्केट की तरफ। ये देखिए जो चौराहा है, लल्लुआ पानी चौराहा में पहुंचने वाले हैं। यहाँ से आप लल्लुआ पानी के लिए जा सकते हो और सर्किट हाउस के लिए भी जा सकते हो दोस्तों। यहाँ से आपको हेलीपैड भी नज़दीक मिलेगा यहाँ से। और अब निकल चुके paneer लेने। देखे पहले दुकान में स्टफ हमारा तैयार हो गया, यहाँ paneer पूछेंगे तो यहाँ नहीं मिला, तो अब हम दूसरे रेस्टोरेंट में जाएंगे जहाँ दूध का डेयरी, दूसरी डेयरी में जाएंगे तो वहाँ से paneer लिया जाएगा। देख सकते हो 200 ग्राम हम paneer लेंगे दोस्तों यहाँ से। तो अपनी स्कूटी पहले तो पार्किंग कर लेते हैं और paneer लेते हैं दोस्तों। देखिए ये देख सकते हो paneer यहाँ उचित रेट में मिलेगा, आप भी जा सकते हो। ये देखिए तो यहाँ से paneer लेते हैं 200 ग्राम, उसके बाद हम निकल जाएंगे। ये देखिए अपना ब्लॉग तैयार करते हैं। देखिए आपको शॉर्टकट में दिखाते हैं, यहाँ से सीधे आपको श्रीखंड भी दिखाएंगे यहाँ से, और साथ में चक्कू ढकना पूरे गांव का यहाँ से मनमोहक दृश्य दिखाएंगे। ये देख सकते हो हम अब निकल चुके हैं सर्किट हाउस की तरफ दोस्तों। देख सकते हो व्यू पॉइंट है बहुत ज़बरदस्त, तो आप भी जा सकते हो। ये देखिए बिल्कुल स्पीड में हमने स्कूटी अपनी निकाल ली है। यहाँ से बिल्कुल शानदार नज़ारा दिखाएंगे आपको। और हम निकल रहे हैं और जैसे ही पहुँचेंगे तो आपको पूरा ब्लॉग पूरा वीडियो के माध्यम से दिखाएंगे। और हमारी वॉइस है खुद की राज बोरा की, देख सकते हो। अब हम पहुंच चुके हैं। ये देखिए यहाँ से बहुत ही सुंदर नज़ारा है। ये देखिए पहुंच चुके हैं दोस्तों। ये रहा अपना, हमने सेटअप किचन चालू कर दिया। और यहाँ मसाला देख सकते हो किस तरह से हमने प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर, साथ में मसाले, अदरक लहसुन का पेस्ट मिक्स कर दिया। साथ में हमने काली मिर्च और ये देखिए सबसे पहले बटर डालेंगे। बटर के बाद अब जो मसाला हमने मिक्स किया था paneer और वेजिटेबल में, उसको अच्छे से मिक्स वेल करेंगे। स्लो आंच में पकाएंगे सौते paneer को। बिल्कुल जितना स्लो आंच में पकाओगे उतना ही अंदर तक स्वाद और जायका और टेस्ट बरकरार बरकरार रहेगा। अब राजबोरा आपको दिखाएंगे आज जो सौते paneer बनाया, शानदार यहाँ का व्यू पॉइंट है दोस्तों, आप भी आ सकते हो। देखिए चीड़ का पेड़ सामने ही और नीचे हेलीपैड है, यहाँ से आपको हेली सेवा भी मिलेगी। सुबह और शाम जो हेली सुविधा मिलेगी तो आप भी जा सकते हो यहाँ से हल्द्वानी के लिए दोस्तों। और ये देखिए अब <clears throat> सारा सामान भी समेट लेंगे हम, ताकि जब तक हमारा सौते paneer रेडी होगा तब तक हम अपना सामान को रख लेंगे और उसके बाद एंजॉय करेंगे दोस्तों। देख सकते हो जो मसाले हमने अच्छे से मिला लिए हैं। आप भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिएगा। और चंपावत का व्यू पॉइंट है जो मेन, ये देखिए यहाँ से पूरे चंपावत का नज़ारा दिखेगा दोस्तों। पीछे देख सकते हो आप पूरा शहर दिख रहा है। और ये देखिए हमारा जो सौते paneer है तैयार हो रहा है। ये देखिए एकदम शानदार और लजीज स्वाद के साथ हम तैयार करेंगे ऑथेंटिक मसालों के साथ। जो राजबोरा के ऑथेंटिक मसाले हैं वो डाले जाएंगे और सौते paneer बिल्कुल स्लो फायर में पकाया जाएगा दोस्तों। देख सकते हो बिल्कुल धीमी आंच में पकाया, जितनी धीमी आंच में पकाओगे उतना जायका उतना टेस्ट आएगा। हो सके तो आप ढक्कन भी लगा सकते हो। ये देखिए <clears throat> paneer का जो जायका है, स्वाद है। और इसको आप चटनी भी ले सकते हो दोस्तों, चिल्ली फ्लेक्स चटनी भी, स्वीट चिल्ली। अब ये देखिए हम मक्खन डालेंगे ऊपर से, ताकि जो जायका है, टेस्ट है, बिल्कुल बटर फ्लेवर आएगा और सौते paneer रेडी होगा दोस्तों। ये देख सकते हो बहुत ही शानदार खुशबू के साथ अब हम सौते paneer तैयार कर रहे हैं। पूरा ब्लॉग पूरा recipe तो आप भी ज़रूर इंजॉय करेगा। चंपावत की हसीन वादियों में राजबोरा खजाना चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें दोस्तों, ताकि जो हमारा अगला ब्लॉग है, अगला recipe आप तक पहुंच सके। ये देख सकते हो आपको नज़ारा दिखा देते हैं पूरा व्यू पॉइंट का, हेलीपैड का। ये देख सकते हो यहाँ से फुल सिटी फुल एंजॉय होगा, देख सकते हो शानदार। आज जो हल्की हल्की धूप आई है और यहाँ से हिमालय के भी दर्शन होते हैं दोस्तों, आप देख सकते हो बिल्कुल शानदार नज़ारे के साथ ये देख सकते हो, बिल्कुल व्यू पॉइंट आपको दिखेगा यहाँ से। तो हमने थोड़ा पेड़ के उस तरफ़ लगा ताकि हवा ना चले, इसीलिए स्लो फायर में हमने गैस जला रखी और हमारा सौते बना paneer रेडी हो रहा दोस्तों। देख सकते हो बहुत ही शानदार खुशबू के साथ देख सकते हो, आप भी इंजॉय कर सकते हो क्या paneer बनाया हमने, देख सकते हो एकदम एथेंटिक सौते paneer हमारा रेडी हो चुका दोस्तों। ये देख लीजिए नज़ारा आपको दिखा देते हैं, यहाँ से व्यू पॉइंट पूरा चंपावत दिखेगा और शानदार ब्लॉग, शानदार recipe हमारा तैयार होगा। अब आज का जो स्पेशल हमारा स्नैक्स बनाया दोस्तों सौते paneer, अब इंजॉय करेंगे, मस्त खाएंगे और तंदुरुस्त हो जाएंगे दोस्तों। आप भी ले सकते हो। देखिए लो फैट कैलोरी वाला paneer जो आज हमने बनाया है सौते paneer. अब गैस को बंद कर देते हैं दोस्तों, देख सकते हो, और अपना इंजॉय करते हैं आज का सौते paneer. और recipe को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिएगा, आप भी इंजॉय कर सकते हो, देख सकते हो शानदार सौते paneer के साथ आपके लिए राजबोरा ने आज बिल्कुल एथेंटिक पहाड़ी मसालों से बनाया, देख सकते हो। और यहाँ से पूरा व्यू दिखेगा आपको। और ये देखिए अब हम सर्विंग करेंगे दो लोगों में, दो लोग हैं तो हम खाएंगे आज सौते paneer. आप भी इंजॉय कर सकते हो और कमेंट में ज़रूर बताएं कि राजबोरा का recipe, राजबोरा का ये वाला ब्लॉग कैसा लगा दोस्तों आपको। देख सकते हो बहुत शानदार जानदार टेस्ट के साथ ये देख सकते हो सौते paneer का एंजॉय करेंगे टूथपिक के साथ। और ये देखिए आपको नज़ारा दिखा देते सर्किट हाउस, और साथ में खुले आसमान के नीचे देख सकते हो बादलों का शानदार, और यहाँ से आपको हिमालय के भी दर्शन होंगे। ये देख सकते हो चीड़ का पेड़ शानदार, और नीचे हरियाली देख सकते हो चंपावत शहर की दोस्तों। ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट लोग यहाँ आ सकते हो। ये देखिए अब हम निकल चुके हैं, हमारा इंजॉय हो चुका है आज का पनीर सौते रेडी हो गया। अब अपनी स्कूटी स्टार्ट कर लेते दोस्तों। ये देख सकते हो पूरा यहाँ का नज़ारा दिखाते हुए चलेंगे आपको। ये देख सकते हो यहाँ से चक्कू ढकना और साथ में सिफ्टी के लिए यहीं से मिलेगा। देख सकते हो ललुआ पानी भी यहीं से जाओगे ऊपर को, और हम जाएंगे चंपावत सिटी की तरफ, शहर की तरफ, अपनी मंजिल की ओर राजबोरा खजाना की तरफ निकल चुके हैं। और देख सकते हो जहाँ से हम आए थे उधर ही रास्ते से चले जाएंगे। आप भी इंजॉय कर सकते हो यहाँ की हरियाली सुंदरता का आप भी नज़ारा ले सकते हो दोस्तों। देख सकते हो क्या खूबसूरत नज़ारे हैं। होटल, रेस्टोरेंट, मेडिकल, आपको सारी चीज़ें यहाँ मिलेंगी और आप भी इंजॉय कर सकते हो। ये देख सकते हो टैक्सी स्टैंड देखिए ऊपर का है ये। और ये हम पहुंच चुके हैं नीचे मार्केट को, और यहाँ से सीधे हम निकलेंगे छतार को शॉर्टकट दोस्तों, देख सकते हो। और आप भी इंजॉय कर सकते हो। आप बताएं कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको कैसा लगा। इसी के साथ राजबोरा का आप सभी को नमस्कार, धन्यवाद।